Hello friends, welcome back to my channel. आज हम HPSSC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। क्विक रीज़न होगा इसमें, सिर्फ डायरेक्ट आंसर मैं आपको बताऊंगा, वो जो कि ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग है। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, the seals found at Indus valley sites are made of. Sindhu घाटी स्थलों से प्राप्त मोहरें बनी थी, तो ये स्टेटाइट से बनी थी। ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the philosophy propounded in the Upanishad is known as. Upanishad में प्रतिपादित दर्शन है, तो ये वेदांत है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the important administrative functionary in the Mauryan age were known as. Mauryan युग में महत्वपूर्ण प्रशासनिक अधिकारी जाने जाते थे, तो ये तीर्थ के नाम से जाने जाते थे। तो ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who founded the Chola empire. Chola साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो ये विजयालय थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the only sultan who declared himself Khalif was. एकमात्र सुल्तान जिसने अपने आप को खलीफ घोषित किया, तो ये थे मुबारक शाह खिलजी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the famous peacock throne originally belongs to. सुप्रसिद्ध मयूर आसन मूलभूत रूप से संबंधित है, तो ये शाहजहां से या ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tipu Sultan was finally defeated at the hands of. Tipu Sultan आखिर में किसके हाथों पराजित हुआ? तो ये लॉर्ड वेलेजली के हाथों हुआ था। ऑप्शन बी जो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Prarthana Samaj was established by. Prarthana Samaj की स्थापना की थी, तो ये आत्माराम पांडुरंग जी ने की थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, block mountains have originated as a result of. किसके परिणामस्वरूप ब्लॉक माउंटेन का निर्माण हुआ? तो ये फॉल्टिंग के की वजह से हुआ। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ये भी बहुत बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the horizontal movement of air is called. हवा की क्षैतिज चाल कहलाती है, तो इसे विंड कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest island in the Indian Ocean is. Hind महासागर में सबसे बड़ा द्वीप है, तो ये मध्य सागर है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is not a green house gas. कौन सा हरित घर गैस नहीं है? तो ये नाइट्रोजन नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is structurally the most stable region. निम्न में से कौन सा तौर पर सबसे स्थायी क्षेत्र है? तो ये डेक्कन प्लेटू है, दक्षिण पठार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which river are the marble falls located. किस नदी पर संगमरमर प्रपात अवस्थित है? तो ये नर्मदा नदी पर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a body falling freely under the action of gravity has.
तो इसका नो वेट और कोई भी वेट नहीं होता है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the friction in a flowing fluid is called, तो इसे कहा जाता है विस्कोसिटी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है वाटर इज अ, जल है एक, तो ये पोलर कंपाउंड है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95% परसेंट इथेनॉल is called, तो 95% परसेंट इथेनॉल को कहा जाता है rectified spirit, option A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है from where we borrowed the parliamentary form of government, हमने सरकार का संसदीय रूप कहाँ से ग्रहण किया, तो ये ब्रिटेन से लिया, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of writ is not issued under Indian constitution, तो भारतीय संविधान के तहत कौन सी याचिका जारी नहीं की जा सकती, इंजंक्शन है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who administer the oath of office to the president, राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है, तो ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया दिलाते हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है what is the retirement age of the जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की निवृत्ति आयु कितनी होती है, तो ये सिक्सटी फाइव ईयर्स होती है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है the purpose of devaluation is to, अवमूल्यन का हेतु है, तो ये एनकरेज एक्सपोर्ट को है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कैपिटल मार्केट रेगुलेटर इज, पूंजी बाजार का नियमन करता है, तो ये सेबी करता है, security exchange board of India, option C इसका राइट आंसर है। तो फ्रेंड मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, मैं ऐसे ही HPSSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की वीडियो लेके आता रहूँगा जो आपको आने वाले एग्जाम में हेल्पफुल हो सकती है। Thank you.